हेलो गाइज, कैसे हो? मैं एसपी आपका एक वीडियो में स्वागत करता हूं। तो चलो गाइज, आज आपको मैं बताऊंगा कि inverter bulb kaise banaye. तो आप घर बैठे बैठे inverter bulb kaise bana सकते हो और ये कैसा क्वालिटी बनेगा, इसमें कौन से कौन से पार्ट्स चाहिए और इसमें कौन सा बैटरी डाल सकते हो और इसमें कौन सा ये एलईडी प्लेट डाल सकते हो। तो मैं पूरा डिटेल के साथ आपको पूरा बना के दिखाऊंगा और वीडियो को फुल वॉच करना गाइज, तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कौन सा इसमें बैटरी डाले, कौन सा ये प्लेट डाले। और गाइज ये बैटरी बैकअप कितना देगा वो वीडियो के एंड में मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं इसके पार्ट्स आपको दिखा देता हूँ, इसमें क्या क्या पार्ट्स चाहिए इसको बनाने के लिए। तो सबसे पहले ये देखो AC DC प्लेट है, तो इसमें सेंटर में एलईडी दी गई वो डीसी एलईडी है और लास्ट वाली एलईडी जो AC एलईडी है। तो सेकंड एलईडी एसी है, फर्स्ट में एलईडी जो दी गई है वो डीसी एलईडी है। तो इसको साइड में रख देते हैं। और ये देखो ये केबल है, इसको कनेक्ट करने के लिए प्लेट से और इसको बैटरी को कनेक्ट करने के लिए इसको भी साइड रख दें। तो छोटा दो वायर लिया है मैंने, इसको भी कनेक्ट करूंगा, आपको दिखाऊंगा कैसे करना है। और ये एक लिथियम सेल है 3.7, तो ये 1200 एम एच का सेल है। तो ये देख लो गाइज, इसको मैं लगा के दिखाऊंगा। तो पूरा वीडियो वॉच करना, आपको पूरा स्टेप स्टेप दिखाऊंगा। तो और ये देखो एक बॉडी है एम एस टाइगर नाम से। तो गाइज हम बल्ब बनाने वाले हैं उसका ये बॉडी है। तो एक बार आपको ये बॉडी दिखा देता हूँ, इस प्रकार बॉडी है। तो हम इससे बल्ब बनाएंगे। और ये इसका कैप है, ऊपर का कैप, तो इनको साइड में रख देते हैं। तो अब हम अपना अगला प्रोसेस करेंगे और बल्ब बनाना शुरू कर देंगे। तो कैसे बल्ब बनाना है तो शुरू कर देते हैं। फर्स्ट हम बॉडी से शुरुआत करेंगे। तो चलो गाइस, सबसे पहले मैं आपको एसी वायर कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कैसे फिट करना है एसी वायर। तो मैं आपको फिट करके दिखाता हूँ, ऐसे ही आपको फिट करना है। तो इस प्रकार देखो मैं फिट कर देता हूँ एसी वायर, जो यहाँ से करंट सप्लाई होगा मेन करंट, तो इसको मैं फिट कर देता हूँ एक बार। तो ये छोटा सा स्क्रू है और इसको एकदम से यहाँ फिट कर देंगे। और बाहर वायर नहीं रहना चाहिए, कट कर देना बाद में, क्योंकि टच ना होना चाहिए। तो ये बाहर छोटा सा वायर है, उसको भी कट कर देंगे। और इसमें देखो एक वायर सेट हो गया है। इस प्रकार आपको भी सेट करना है और घर बैठे कैसे भी inverter bulb बना सकते हो आराम से। तो दूसरा वायर मैं सेट करके दिखाता हूँ। तो इस प्रकार आपको दूसरा वायर भी सेट करना गाइज। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ और दूसरा स्क्रू लूँगा और इसमें सेट करूँगा। तो इस स्क्रू को ले लेते हैं और इसको सेट कर देते हैं। तो बड़ी आसानी से आप घर पे inverter bulb बना सकते हो ये पार्ट्स यूज करके। तो ये देखो ये फिट हो गया एसी वायर। तो अच्छी तरीके से हम इसको फिट कर देते हैं। देखो तो ये देखो अच्छी तरीके से फिट हो गया और आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखो दोनों वायर एसी वायर है।
तो इसको एक बार साइड में रख देते हैं और अब हम इस केबल को कनेक्ट करेंगे डीसी प्लेट से। तो कैसे कनेक्ट करना मैं आपको दिखा देता हूँ। तो डीसी प्लेट से कनेक्ट करने से पहले मैं इसको लिथियम सेल से कनेक्ट कर देता हूँ। इसको सोल्डरिंग कर देंगे, सोल्डर कर देंगे सबसे पहले। तो इसमें देखो माइनस प्लस को ध्यान रख के सोल्डरिंग करना गाइस। तो इसमें उल्टा लगाओगे तो ऑन नहीं होगा, नहीं चार्जिंग होगा। तो माइनस प्लस को देखो, इसमें रेड का प्लस है और ब्लैक का माइनस है। तो थोड़ा सा इसको हम घिस लेंगे क्योंकि यहाँ पर सोल्डरिंग अच्छा हो जाए। घिस लेते हैं थोड़ा दोनों तरफ, मैंने पहले से घिस के घिस रखा है। तो इसको हम सोल्डरिंग करेंगे। तो अब देखो रेड को लगाएंगे प्लस में और ब्लैक को लगाएंगे माइनस में। तो आगे क्या करना वो भी आपको मैं बताऊंगा। तो पहले इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं सोल्डर गन की हेल्प से। तो आराम से आप सोल्डरिंग भी कर सकते हो। सोल्डर गन भी आपको मार्केट मिल जाए कम प्राइस में। और कैसे सोल्डरिंग करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक बार आपको सोल्डरिंग करके दिखा देता हूँ कैसे सोल्डरिंग करना है। तो सोल्डर गन गर्म कर लेते हैं एक बार। तो गाइस एक बार ये सोल्डर गन पेस्ट ले लेते हैं हम और इसको अब लगाएंगे। देखो आराम से लगाना है, ज़्यादा टच ना करना है, थोड़ा सा टच करना है क्योंकि हीट बहुत रहता है ये। तो ये देखो सोल्डरिंग हो गया हमारा एक तरफ और अब मैं सेकंड तरफ सोल्डरिंग करूँगा। इसकी दूसरी साइड से सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो इस प्रकार देखो दूसरी साइड भी मैंने सोल्डरिंग कर दिया है। तो इस प्रकार आपको सोल्डरिंग कर देना है। तो ये देखो दोनों साइड सोल्डरिंग हो गया है। तो हमारा सेल सोल्डरिंग हो गया है। और अब हम प्लेट से कनेक्ट करेंगे। प्लेट से कैसे कनेक्ट करना है, तो डीसी प्लेट से हम कनेक्ट करके दिखाएंगे आपको और आगे का प्रोसेस पूरा बताएंगे। तो वीडियो फुल वॉच करना गाइज। तो ये देखो इससे डीसी प्लेट से मैं कनेक्ट करना करता हूँ। इसको सीधा कनेक्ट करें, उल्टा कनेक्ट ना करें क्योंकि ऑन नहीं होगा। तो ये एकदम से सीधा फिट कर दिया मैंने। तो गाइज ये फिट हो गया है। और गाइज अब मैं सेल को, लिथियम सेल को इस बॉडी में सेट करूँगा सबसे पहले। तो कैसे सेट करना, आप भी इस प्रकार सेट करना। तो एकदम मैंने देखो इसमें बॉडी में ऑप्शन दिया गया था सेट करने का, मैंने सेट कर दिया है। नहीं तो आप गम से सेट कर सकते हो या डबल टैप से भी। और अब इसमें मैं एसी वायर लगाऊंगा। एसी वायर कनेक्ट कैसे करना है तो मैं एसी वायर आपको लगा के दिखाऊंगा। तो चलो गाइस एसी वायर लगा लेते हैं। तो इस प्रकार आपको एसी वायर कनेक्ट कर देना है जो करंट सप्लाई करता है डायरेक्ट।
तो मैं एक बार ऐसी वायर लगा लेता हूँ। तो ये देखो एक बार एक वायर मैंने लगा दिया है और सेकंड वायर भी मैं लगा देता हूँ। आपको भी इस प्रकार कनेक्ट करना है। और ये दोनों मैंने वायर लगा लिए हैं और अब मैं इसको फिट करूँगा। बाद में आपको ऑन करके भी दिखाऊंगा ये कितना फॉक्स देगा, ये कितना घंटा बैकअप देगा, वो भी आपको एंड में दिखाऊंगा। तो इसको फिट कर देते हैं एक बार और ऑन करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार।
तो चलो गाइज मैं आपको ऑन करके भी दिखा देता हूँ और ये कैसा क्वालिटी आएगा और इससे कितना बैकअप देगा वो भी आपको बता दूंगा। तो ऑन करके फर्स्ट दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखो, देखो फुल फॉक्स देखने को मिला, देखो गाइज एकदम फुल फॉक्स। और ये बैटरी बैकअप की बात की जाए तो दो से तीन घंटा कंपलसरी देगा, क्योंकि लिथियम सेल है थ्री पॉइंट सेवन। और बीच की एलईडी जो डीसी एलईडी है वो ऑन हो रही है और AC एलईडी करंट से ऑन होगी। और ये ऑटोमेटिक चार्जिंग होता है, Rechargeable bulb है। तो चलो गाइज आप इस प्रकार Rechargeable bulb घर पे भी बना सकते हो। तो मैं इसको कैप लगा के भी दिखाऊंगा आपको कैप में कितना बॉक्स देखने को मिलता है। इसका कैप फिट कर देते हैं, मैंने एलईडी में आपको दिखाया था। तो ये देखो कैप में एकदम फुल बॉक्स है। तो गाइज इस प्रकार बॉक्स देखने को मिलेगा आपको। और इसको हम बॉक्स में पैकिंग करेंगे। अब इसका बॉक्स भी है, तो ये देखो एम एस टाइगर नाम का बॉक्स है और इसको हम फिट कर देते हैं। तो बॉक्स में डाल के भी दिखा देता हूँ आपको। तो यह हमारा AC DC emergency bulb बन के तैयार हो गया। inverter bulb भी बोल सकते हो और Rechargeable bulb भी बोल सकते हो। तो चलो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस कर देना गाइज। तो चलो गाइज नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोडक्ट के साथ मिलते हैं।